इस क्वेश्चन में गाइस या तो आपको फॉर्मूला डायरेक्ट पता हो, ठीक है, या तो फिर एक और ट्रिक है, आप क्या कर सकते हो, हम लोग जानते हैं V equals to क्या होता है, W by Q होता है, potential difference work done upon per unit charge होता है। तो यहाँ से W आप अगर फाइंड आउट कर लो in term of V and Q, तो V into Q हो जाएगा। अब क्या करिए कि आपके पास जो भी ऑप्शंस अवेलेबल हैं, चाहे वो A हो, B हो, C हो, D हो, सब में वर्क की प्लेस पे आप क्या डाल दो, V into Q डाल दो। उसके बाद आप सारे कैलकुलेशन उसको करने की कोशिश करो, करंट को I डाल दो, टाइम को T डाल दो और रिजॉल्व करने की कोशिश करो क्या सिर्फ कैपिटल V कौन से ऑप्शन में सर्वाइव कर रहा है, वही ऑप्शन आपका हो जाएगा। चलिए हम लोग देखते हैं। तो हमारे लिए अगर हम फर्स्ट ऑप्शन उठा लेते हैं तो फर्स्ट ऑप्शन में आप लिख सकते हो क्या दे रखा है, W upon I into T है। W को हम क्या कह रहे थे, V into Q रखने के लिए, और I into T क्या होता है, ये इटसेल्फ Q होता है, Q Q cancel हो गया, क्या आ गया, V आ गया। तो हमारा पहला ऑप्शन ही करेक्ट हो गया, ठीक है। अब बाकी ऑप्शन के लिए रिजेक्ट करके देखोगे। Thank you guys.